बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहेब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज श्री ज्वारदास साहेब आपकी सदा ही जय। श्री धाम धनी जी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आइए हम वंदना प्रारंभ करते हैं। धनी जी के चरणों में अपनी सुरता को जोड़ते हुए। श्री वंदो सत्य गुरु चरण को करूँ सो प्रेम प्रणाम। आशोवरण मंगल करन धनी श्री देवचंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति श्री मेहराज सुनाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूँ प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज़, मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। ज्यारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। लाडले सुंदर साथ जी, आइए धामधनी जी के श्री चरणों में अर्जी करते हुए, प्रार्थना करते हुए श्री पाँच पद्मावतीपुरी धाम श्री बंगला जी दरबार के अंदर अपनी सुरता को लेके चलते हैं और वहीं पे धनी के चरणों में एक भाव रखते हैं।
सोने तेरे नैना, मिठे तेरे बैना, सोने तेरे नैना, मिठे तेरे बैना, तेरे आशिका ने तेरा प्यार ही लेना। सोने तेरे नैना, ओ मिठे तेरे बैना, तेरे आशिका ने तेरा प्यार ही लेना। दिलड़ा दीवाना तेरा मस्ताना, दिलड़ा दीवाना तेरा मस्ताना, तेरे आशिका ने तेरा प्यार ही लेना। सोने तेरे नैना, ओ मिठे तेरे बैना, सोने तेरे नैना, ओ मिठे तेरे बैना, तेरे आशिका ने तेरा प्यार ही लेना। जिन्नू साहिब आप बुलावदे, ओ ता दुनिया तो मुख मोड़ आवदे। ओ जिन्नू साहिब आप बुलावदे, ओ ता दुनिया तो मुख मोड़ आवदे। ओ पीछे तकदे नहीं, कदे थकदे नहीं, पीछे तकदे नहीं, कदे थकदे नहीं, तेरी प्रीत वाले विरहा ना सहना, तेरे संग रहना, विरहा ना सहना, तेरे संग रहना, तेरे आशिका ने तेरा प्यार ही लेना। सोने तेरे नैना, ओ मिठे तेरे बैना, सोने तेरे नैना ते मिठे तेरे बैना, तेरे आशिका ने तेरा प्यार ही लेना।
ਜਿਸ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਚ ਆਸ਼ਿਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨੂੰ ਮਾਰਫਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਚ ਆਸ਼ਿਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨੂੰ ਮਾਰਫਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਓਏ ਇਸ਼ਕੇ ਦਾ ਰਾਜ ਸਭ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਕਾਜ, ਉਹ ਤਾਂ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਰਾਜ ਸਭ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਕਾਜ, ਸੁਖ ਧਾਮ ਵਾਲੇ। ਪੀਣਾ ਪਿਲਾਨਾ ਤੇ ਗਰਕ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਪੀਣਾ ਪਿਲਾਨਾ ਤੇ ਗਰਕ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਲੈਣਾ। ਪਿਆ ਨਜ਼ਰ, ਪਿਆ ਰਹਿਮਤ ਨਜ਼ਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਂਦੇ ਓ, ਪਿਆਰ ਦਿਲ ਦਾ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰਦੇ ਓ। ਪਿਆ ਰਹਿਮਤ ਨਜ਼ਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਂਦੇ ਓ, ਪਿਆਰ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਭਰਦੇ ਓ। ਆਵਣ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਪਾਰ, ਦਿਲ ਪਾਵੇ ਕਰਾਰ। ਆਵਨ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਪਾਰ, ਦਿਲ ਪਾਵੇ ਕਰਾਰ। ਰੂਹਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ, ਦਿਲ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਤੇ ਸਭ ਤੇ ਲੁਟਾਨਾ। ਅਰਸ਼ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਤੇ ਸਭ ਤੇ ਲੁਟਾਨਾ। ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਲੈਣਾ। ਦਿਲ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਤੇ ਸਭ ਤੇ ਲੁਟਾਨਾ। ਅਰਸ਼ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਤੇ ਸਭ ਤੇ ਲੁਟਾਨਾ। ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਲੈਣਾ। ਮਿੱਠੇ ਤੇਰੇ ਨੈਣਾ, ਓ ਸੋਹਣੇ ਤੇਰੇ ਨੈਣਾ, ਮਿੱਠੇ ਤੇਰੇ ਨੈਣਾ, ਓ ਸੋਹਣੇ ਤੇਰੇ ਨੈਣਾ, ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਲੈਣਾ। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, आइए हम वाणी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
कल हम सुन रहे थे, गोपद वछरे एणे समय शुक जी निर्धार्यो ते सार। त्राट कड़े त्रटका करया बंद होते जो संसार, बंद होते जो संसार। संसार तणारे काम सर्वे करता, पण चितवाना वेद्यो रे पास। श्री धाम धनी जी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आप समस्त सुंदर साथ जी के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट पेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, महान बुद्धि के सागर, आप महामती, अक्षरातीत धाम के दुल्हा, श्री जी साहेब जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म हमें ब्रज की लीला सुना रही हैं। और पता क्यों सुना रही हैं? कि हमें याद आ जाए, है ना, कि हमने ब्रिज और रास के अंदर अपने प्रीतम से, अपने धनी से कितना प्यार किया, है ना। सुखदेव मुनि जी को भी रख, रख लिखना पड़ा भागवत के अंदर। सुख व्यास कहे भागवत में, प्रेम ना त्रय गुण पास, प्रेम बसे ब्रह्म सृष्ट में, जो खेले स्वरूप ब्रिजरास। कहना पड़ा ना कि सुखदेव मुनि जी महाराज कहते हैं सुख व्यास कहे भागवत में। सुखदेव मुनि जी महाराज ने श्रीमद् भागवत ग्रंथ के अंदर वर्णन किया कि प्रेम ना त्रैगुण पास, प्रेम ब्रह्मा विष्णु महादेव के पास नहीं है। प्रेम बसे ब्रह्म सृष्टि में, प्रेम परम धाम की ब्रह्म सृष्टि के अंदर बसता है। जो खेले स्वरूप ब्रिज रास, जो ब्रिज और रास के अंदर खेलने वाली ब्रह्म आत्माएँ है ना, उनके अंदर प्रेम होगा। किसने कहा? सुखदेव मुनि जी महाराज ने कहा, है ना। और अब कौन कह रहे हैं? अब स्वामी श्री प्राणनाथ जी उस प्यार का विस्तार से वर्णन करके सुना रहे हैं, किसी और की बातें नहीं सुना रहे। लाडले सुंदर साहब जी हमारी बातें ही हमें सुना रहे हैं, क्योंकि सुंदर साहब जी जब कोई बेहोश हो जाता है, कोमा में चला जाता है ना, किसी की याददाश्त चली जाती है है ना? और खास करके जिसकी याददाश्त चली जाती है ना तो वो डॉक्टर लोग उस फैमिली को कहते हैं, उस परिवार को कहते हैं कि आप इस पेशेंट को पुरानी बातें याद दिलाओ। इसने जो कुछ भी लाइफ में पहले किया, वो सारी बातें याद दिलाओ, है ना? तो इसकी यादाश्त वापस आ जाए। अब हमारे धनी जी क्या कर रहे हैं? हमारे धनी जी हमारी याददाश्त वापस लाने के लिए हमें ब्रिज और रास की पूरी लीला का वर्णन करके सुना रहे हैं। भाई तुमने ब्रिज मंडल के अंदर ऐसे किया। कैसे किया था कि संसार को गोपद वच समझ के और निकल पड़े थे। और संसार को क्या समझा? जैसे घास का एक तिनका समझ के ना और उसको आसानी से तोड़ डाला। बंद होते जो अपा संसार संसार के सारे बंधनों को घास का तिनका समझ के तोड़ दिया सारे संबंध को, है ना? और कहते हैं, संसार तणारी काम सर्वे करता। अब आज हम सोचे भी यहाँ काम है, यहाँ कुछ काम नहीं है सुंदर साहब जी। वहाँ पे हमारी कोई काम वालियाँ नहीं लगी हुई थी। घर के अंदर इतनी गाय और गाय का गोबर उठाना, है ना? और फिर उसकी थापियाँ थपके आना, है ना? और गायों की सेवा करना, दूध निकालना, दही जमाना, मक्खन निकालना। पता है ब्रजमंडल के अंदर कितना काम होता था? और आज तो हम जितना काम है हम सारे जानते हैं कि घर में चार जने हैं तो दो बाइयाँ घर में लगी हुई हैं काम वाली, है ना? और दो जने हैं तब भी दो बाइयाँ घर में लगी हुई हैं काम वाली। अब बताओ, और श्री जी कह रहे हैं कि देखो तुम ब्रिज और रास के अंदर थे ना, तो आप कितना काम करते थे। घर में सास थी, ससुर थे, तब कोई अलग थोड़ी रहते थे, है ना? पूरा परिवार था, जेठ था, जिठानी थी, उनके बच्चे थे, अपना परिवार था। तो लाडले सुंदर साथ जी इतने बड़े परिवार होते थे और घर के काम इतने ज़्यादा होते थे, हैं? और श्री जी हमें क्या समझा रहे हैं कि देखो संसार तणारे काम सर्वे करता। विचार कीजिए, संसार के सारे काम हम करते थे, क्योंकि तब तो समाधि लगा के बैठने का एक मिनट भी टाइम नहीं थे ना।
चितवनी करने का टाइम थोड़ी था वहाँ बैठ के। पर जो चित्त के अंदर से निकले ही ना, बताओ, उनकी चितवनी करनी पड़ेगी, क्योंकि न्यारा निमक ना हो वही, करने पड़े ना याद, आशिक को माशूक का कोई इनविद लाग गया स्वाद। न्यारा निमक ना हो वही, एक क्षण के लिए भी श्री राजी महाराज, श्री कृष्ण जी हमारे हृदय से अलग नहीं होते थे। और करने पड़े ना याद, और याद तो करना ही नहीं पड़ता था। कोई माला थोड़ी जपती थी गोपियाँ, कोई तपस्या थोड़ी करती थी गोपियाँ बैठ के। क्या करती थी? मुझे लगता है ऐसा हाल होगा कि तेनू याद ता करा जे कदे भुलिया होवां, है ना? भाई याद तो उनको किया जाता ना जिनको भूल जाए। अब जिनको भूले ही नहीं तो फिर याद तो करना ही नहीं पड़ा। न्यारा निमक ना हो वही, करने पड़े ना याद, आशिक को माशूक का कोई इनविद लाग गया स्वाद। इतना प्यार लग गया, एक पल के लिए भी श्री कृष्ण हमें भूलते नहीं है। संसार तणारे काम सर्वे करता, पण चितमा ना वेद्यो रे पास। सारे घर के काम करते थे, पर काम के अंदर बिल्कुल भी चित्त नहीं लगता था। विचार कीजिए, बिना मन के काम करते थे, क्योंकि चित्त तो कहाँ लगा रहता था? श्री कृष्ण जी के चरणों में। चित्त लगता ही नहीं था काम के अंदर। जो भी काम करते थे, है ना, दूध गाय का निकाल रहे हैं तो अंदर ही अंदर गोपियाँ श्री कृष्ण जी से बात कर रही हैं। जमुना जी पे पानी भरने के लिए जाती हैं घर से, है ना, तो सारे रास्ते गोपियाँ आपस में बात करती हुई जाती हैं कि कन्हैया हमें जमुना जी पे मिल जाए ना तो आनंद आ जाए, दो घड़ी कन्हैया के साथ बिता लें, है ना। लाडले सुंदर साथ जी, विचार करें हम, दूध निकाल रही हैं तो कह रही हैं कि ये दूध काश कन्हैया आ जाए तो अभी ताजा ताजा निकला हुआ दूध हम कन्हैया को पिलाएँ। अभी अभी निकाला ना दूध, ये कन्हैया पी ले।
है ना? और फिर दूध गर्म करना तो गर्म करते हुए भी कहना कि इतना अच्छा मलाईदार दूध है, कन्हैया आ जाए तो उनको दूध पिलाएँ, है ना? और रात को उसकी दही जमानी तो दही जमाते हुए भी क्या सोचना कि इतने सारे दूध की दही जमा रही हूँ, काश कल सुबह सुबह श्री कृष्ण आके मेरी मटकी में से ये दही खा लें, हैं? और जब बिलोने के लिए बैठना, है ना, तो किसको याद करना? श्री कृष्ण जी को याद करना, है? और श्री कृष्ण जी इतनी शरारतें करते थे। वो हमारी सुनीता जी आई थी चंडीगढ़ से, उन्होंने एक भजन गाया था, नी मैं दूध का दे नल रिड़का, चाटी तो मधानी ले गया, नी मैं दूध का दे नल लिड़का, चाटी तो मधानी ले गया, ले गया भाई ले गया, नंद किशोर ले गया, ले गया भी ले गया, माखन चोर ले गया। नी मैं दूध का दे नल रिड़का, चाटी तो मधानी ले गया, नी मैं दूध का दे नल रिड़का, चाटी तो मधानी ले गया। और नंद बाबा तो पैणगियां झिड़का, चाटी तो मधानी ले गया। कितना प्यारा है ना। हमें ब्रज की लीला क्यों अच्छी लगती है, क्यों आनंद आता है? क्योंकि हमारी लीला है। आजो आजो आजियो रे साथ जी, आ गोकुल लीला आपणी छे। ये गोकुल की लीला किसी और की नहीं है, ये गोकुल की लीला हमारी है। तो कहते जो भी काम करते थे, चाटी मीन्स होता है मटकी, मटकी में से मधानी ले गया, मतलब दूध रिड़कने वाली जो मधानी थी ना, वो श्री कृष्ण उठा के लेके भाग जाते थे, बताओ। और फिर गोपी कहती थी भी आज मैं दूध कैसे बिलाऊं, मेरे पास तो मधानी नहीं है, है ना। और नंद बाबा को बताऊँगी तो बड़ी डांट पड़ेगी, क्योंकि मक्खन क्यों नहीं निकाला, क्योंकि वो मटकी में से मधानी ले गया, जिससे ऐसे करके दूध रिड़कना था, है ना, वो ले गया। अब मैं कैसे मक्खन निकालूं? और नंद बाबा जी तो आके मेरे को डांटेंगे कि आज मक्खन नहीं निकाला, अब मक्खन किससे निकालें, हैं? तो जो भी काम करती हैं ना गोपियाँ, काम सर्वे करता पण વાલાજી ચિત્ત थे अलगो न થાય। વાછડા લઈ જ્યારે બન પધારે ત્યારે રોવતા दिन जाए जी। सारे काम करते थे हम, पता है, पर हमारे दिल से धनी श्री कृष्ण एक पल भी अलग नहीं होते थे। अब आज पता क्या है सुंदर साथ जी, बुरा नहीं मानना, सच्ची बात यह है कि आज हमें सच्चे वाला प्यार श्री राजी महाराज के साथ हो ही नहीं रहा। ये झूठी बात नहीं है, ये सच्ची बात है सुंदर साथ जी। हमें कोई परवाह ही नहीं है वाला जी हमारे पास नहीं है तो। श्री कृष्ण हमारे पास हैं या नहीं है, हमें अंदर से कहाँ तड़फ है, कहाँ परवाह है, कहाँ हमारा मन नहीं लग रहा है ना। अब मन करता ही नहीं है राज्य के पास बैठने के लिए, उल्टा हो गया सारा का सारा। पहले मन से धनी निकलते नहीं थे और अब मन में लाने के लिए इतनी इतनी चर्चा सुनाई जा रही है। देखो कितनी उल्टी बात है। पहले ये हालत थी कि श्याम हमारे दिल से पूछो कितना तुमको याद किया, श्याम हमारे दिल से पूछो कितना तुमको याद किया, याद में तेरी मुरली वाले, याद में तेरी मुरली वाले, जीवन यूं ही गुजार दिया, श्याम हमारे दिल से पूछो कितना तुमको याद किया, श्याम हमारे दिल से पूछो। बोलो, याद में तेरी मुरली वाले जीवन यूं ही गुजार दिया, पूरी जिंदगी गुजार दी। किसको याद करते करते? श्री कृष्ण जी को याद करते करते। अब धनी को 400 वर्ष हो गए हमें याद करवाते करवाते करवाते, लगता है कोमा में ही चले गए हम लोग तो।
हमें ना ब्रिज की लीला, ना परम धाम की लीला याद आ रही है, ना ब्रिज की लीला याद आ रही है, ना रास की लीला याद आ रही है, और ना ही हमें ये लग रहा है कि जागनी ब्रह्मांड के अंदर आज हम बैठे हैं तो परम धाम के अंदर जागृत होएँगे तो क्या मुँह लेके जगेंगे कि जिन गोपियों ने ब्रिज और रास के अंदर इतना प्यार किया धनी से, हैं, सारे घर के काम करते हुए भी प्रीतम एक पल भी हमसे अलग नहीं होते थे। देखो सुंदर साथ जी, और आज याद करना पड़ता है, याद नहीं आते। सोचो कितना फ़र्क हो गया। सोचो सुंदर साथ जी, कितना उल्टा हो गया। पहले दिल से निकलते नहीं थे और अब दिल में आते ही नहीं है। दिल के अंदर वो स्वरूप बस ही नहीं रहा। पहले निकल नहीं रहा था और अब बस नहीं रहा अंदर, हृदय के अंदर। अब वो बस पाँच टाइम की जो सेवा है वो करी और बस फिर जो कहते हो। पहले काम में चित्त नहीं लगा हुआ होता था, श्री कृष्ण जी में चित्त लगा हुआ होता था, है ना? और अब काम करते हुए चित्त को लगाना पड़ता है श्री कृष्ण जी में। तब चित्त लगता ही नहीं था काम के अंदर। चित्त कहाँ लगा हुआ था? श्री कृष्ण जी के लीला में, उनके स्वरूप में। तो श्री जी कह रही हैं, संसार तनारे काम सर्वे करता, पण चित माना वेद्यो परमाण। संसार के सारे काम करते थे, पर उस समय हम गोपियाँ घर के कामों में मगन नहीं थी। और आज आज तो इतनी मोह के अंदर मगन हो गई हैं सारी की सारी। पहले तो अपने बेटे बेटियों की शादी कर लेती हैं, फिर उसके बाद पोते और दोतियों को और दोते को, अब उनके प्यार के अंदर इतनी मस्त हो गई कि पहले सोचती थी सारी की सारी कि अरे बच्चों की शादियाँ हो जाएँ तो हम फारग हो जाएँगे, हम फ्री हो जाएँगे, ठीक है। ये नहीं पता था कि बच्चों की शादियाँ होने के बाद एक और मोह का सागर, इतना बड़ा विशाल मोह के सागर में फिर फंस जाएँगे। उतना प्यार अपने बच्चों को नहीं किया होगा जितना आज पोते के लिए, पोती के लिए, दोते के लिए, दोती के लिए। बताओ। और जब हम गोपियाँ थी ना, तो हम अपने बच्चों से प्यार नहीं करती थी। किससे प्यार करती थी? श्री कृष्ण से प्यार करती थी।
है ना? और कह रहे हैं, विलमना की दी वह छूटता। एक क्षण की देरी भी नहीं करी थी घर को छोड़ते हुए। ए तामसियों ना प्रकाश। कहते हैं, एक पल भर की देरी भी तामसी सखियों ने नहीं करी थी। एक पल के अंदर तामसी सखियाँ घर से निकल के और कहाँ पहुँच जाती हैं? योग माया के ब्रह्मांड में। अब विचार करो सुंदर साथ जी, अब हम माया के अंदर कितने फंसे पड़े हैं हैं? विचार करो। अब जहाँ जहाँ बांसुरी बजती है, हैं? ये तारतम वाणी रूपी बांसुरी जहाँ भी बजती है, हम कहते हैं कैसे घर छोड़ के जाएँ। तो ये देखो गोपी के रूप में इस संसार को क्या समझा? घास का तिनका समझ के टुकड़े टुकड़े करके तोड़ के फेंक दिया। और कहाँ पहुँच गए? धनी के चरणों में। लाडले सुंदर साथ जी, आज भी ये प्रेम हमारे अंदर प्रकट होगा। कल मुझे किसी सुंदर साथ गुजरात का मैसेज आया कि दीदी एक बात बताओ, धनी कहते हैं ले आओ प्यार करो दीदार, तो अब हम प्यार कहाँ से लाएँ? हम तो प्यार के लिए खुद तरस रहे हैं। तो मैंने उनको बोला कि देखो धनी ने इश्क की सुराई भेजी है, ये तारतम वाणी इश्क की सुराई है। हम इसमें से कितना इश्क ले पाते हैं सारा दिन में, हम कितना टाइम धनी के चरणों में बैठते हैं, हमें उतना इश्क मिलता चला जाएगा। इश्क लेने के लिए धनी के चरणों में बैठना पड़ेगा, है ना सुंदर साथ जी। तुमको इश्क उपजावने करो सो अब उपाय, पूर चलाऊं प्रेम के जो याई में छाक छकाए। कहते छक जाओगे, इतना इश्क लेके आई है अठारह हजार सात सौ अठावन इस तारतम वाणी के अंदर। सच में सुंदर साथ जी, जब जब वाणी पढ़ने के लिए बैठो ना, तब तब ऐसा सोचो कि मैं इश्क इकट्ठा कर रही हूँ। जो प्रेम मेरे अंदर ब्रिज के अंदर था, रास के अंदर था, अब भी तो मुझे धनी से उतना ही प्यार करना है ना, तभी मैं परम धाम जा सकूँगी ना, है। और हम अपनी लापरवाहियों के कारण जान बूझ के खो रहे हैं, बिल्कुल जान बूझ के। समय भी है हमारे पास, है ना, ऐसा नहीं कि हमारे पास वक्त नहीं है। कहते कि मन नहीं करता, क्या करें, मन नहीं करते। जैसा खाओ अन्न वैसा होवे मन, जैसा अन्न खाते हैं ना वैसा मन बन जाता है, है ना। हम किसी चीज का परहेज तो करते ही नहीं कि किसी का जूठा नहीं खाना, किसी के घर का नहीं खाना, है ना।
और आजकल हम बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं देखते कि हमारे बच्चों ने अपनी बागडोर किसके हाथ में दे रखी है, दोस्तों के हाथ में। तो वो दोस्त क्या खाते हैं, क्या पीते हैं और हमारे बच्चे क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, हमें तो एक परसेंट भी कभी बच्चों की सारी नहीं ली कि बच्चे क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं या कहाँ जा रहे हैं, किसके साथ इनकी दोस्ती है, किसके साथ इनका प्यार है। हमने अपने बच्चों की बागडोर उनके दोस्तों के हाथ में दे रखी है और सोचते हैं बच्चे इंजॉय कर रहे हैं। विचार कीजिए सुंदर साथ जी, हमारे माता पिता ने हमारी डोर सतगुरु और धनी जी के हाथ में थमाई थी तो पूरा जीवन कितने उतार चढ़ाव जीवन के अंदर आए, पर सतगुरु धनी ने हमारा साथ नहीं छोड़ा। आज विचार कीजिए, हमने अपने बच्चों की डोर किसके हाथ में दे रखी है और इनका भविष्य क्या होगा, क्योंकि ना तो बच्चों को हम चर्चा सुनाते हैं, है ना, और बच्चे कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, किसके साथ रह रहे हैं। जैसा खाओ अन्न वैसा होवे मन, जैसा पियो पानी वैसी बोलो वाणी। लाडले सुंदर साथ जी, भविष्य की, बच्चों के भविष्य की थोड़ी सी हम चिंता करें कि हम अपने बच्चे किन के हाथों में सौंप सौंप रहे हैं। हमारे माता पिता ने तो हमें सतगुरु महाराज श्री जवाहरदास जी के हाथ में और श्री प्राणनाथ जी के गुम्मट बंगले वाले के हवाले किया था। हम बच्चों को, हम पूरे परिवार को हमारे माता पिता ने धनी जी के हवाले किया था, पता है, हैं? और सोचो, भविष्य की उनको कोई चिंता ही नहीं थी, क्योंकि उन्होंने ऐसे धनी को सौंप दिया जहां सोचने की जरूरत नहीं। आज हम विचार करें ना, हम बच्चों से पूछते हैं कि आपने तारतम का पाठ किया, नहीं पूछते। ना पूछते हैं मेहरसागर का पाठ किया, राज्य को मत्था टेका, मां प्रसाद लिया है, कुछ भी बच्चे नहीं कर रहे। वो कितने बजे सो रहे हैं, कितने बजे उठ रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, ये निजानंद संप्रदाय इनके हाथों में सौंपना है क्या? लाडले सुंदर साथ जी, विचार कीजिए, क्योंकि हम कहते हैं बच्चों को बुरा लग जाएगा। बच्चे सारा दिन मोबाइल लेके बैठे हैं, सुबह से लेके रात तक मोबाइल के अंदर जितनी गंदगी भरी हुई है वो सारा दिन उसी को देख रहे हैं। और हम सोचते हैं निजानंद संप्रदाय को ये आगे बढ़ाएंगे, क्या खाक आगे बढ़ाएंगे ये बच्चे हैं? जिन बच्चों को ये नहीं पता, जिन बच्चों को तारतम नहीं आता, जिन बच्चों को तारतम वाणी की पांच चौपाई पढ़ने की भी आदत नहीं डाली गई, जिन बच्चों को सतगुरु और धनी दिखाए ही नहीं गए, और जिन बच्चों को कभी वाणी चर्चा सुनाई नहीं गई, कभी बैठ के उनके साथ बात ही नहीं करी कि हम परम धाम से कैसे ब्रिज में आए, कैसे रास में आए और हमें जाग के कैसे परम धाम के अंदर जाना है। विचार कीजिए सुंदर साथ जी, विचार कीजिए। ये चर्चा आप भी सुनो, बच्चों को भी सुनाओ और अपनी पूरी दृष्टि हम बच्चों पे लगाएँ सुंदर साथ जी कि हमारे बच्चों का भविष्य क्या होगा। विचार कीजिए। हमने अगर बच्चों को सतगुरु धनी के हवाले नहीं किया, विचार ज़रूर करना कि इन बच्चों का भविष्य क्या होगा, ये बच्चे कहाँ जाएँगे, है ना? बुरा नहीं मानना, ठीक है सुंदर साथ जी। ये ब्रिज की श्री कृष्ण जी की छोटी छोटी लीलाएँ आप अपने बच्चों को बैठ के सुनाया करें। कितनी लीला है श्री कृष्ण जी की, रोज एक स्टोरी सुनाया करें कि ब्रिज मंडल के अंदर 11 वर्ष और बावन दिन तक श्री कृष्ण जी ने कितनी लीला करी, कैसे गोवर्धन पर्वत को उठाया, कैसे कालिया को नाथा, कैसे अघासुर बकासुर को श्री कृष्ण जी ने इतनी छोटी सी आयु में ही उड़ा दिया, कैसे गोवर्धन पूजा कराई, है ना। छोटी छोटी लीलाएँ हम बच्चों को सुनाएँगे ना तो बच्चों के अंदर श्री कृष्ण भक्ति जागृत होगी, श्री कृष्ण जी से प्यार होगा, है ना। सुंदर साथ जी, आज समय ज्यादा हो गया तो ठीक है, तो ब्रिज और रास की लीला तो हम बच्चों को जरूर सुनाएँ। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। अच्छा, मुझे कमेंट करके बताना सभी सुंदर साथ, और अपने भाव भी रखा करो। मेरे सामने आप बैठे होते ना तो मैं आपसे रोज पूछती कि बताओ अभी क्या बताया है, इस पूरी वाणी चर्चा का सार क्या है। आप भी सार तो रखा करो, अपने भाव तो रखा करो कि आपको जीवन में क्या बदलाव आ रहा है, आप पर क्या कृपा हो रही है, क्या चेंज आ रहा है, है ना। कुछ तो बताया करो, ठीक है। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आइए चौपाई दोहराएँ। संसार तनारे काम सर्वे करता, पण चित मना वेद्यो रे पास। विलंब ना कीधी व छूटता, ए तामसियों ना प्रकाश, ए तामसियों ना प्रकाश। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, रास के रमैया की जय, आज के आनंद की जय। प्रणाम जी। कल फिर मिलते हैं राइट नौ बजे, और सभी सुंदर साथ इस वाणी चर्चा को शेयर करके सेवा अवश्य करें। प्रणाम जी।